इन खबरों पर और जो नतीजे आ रहे हैं उस पर brokerage हाउस की रिपोर्ट्स भी आ रही हैं, आपको वो भी बता देते हैं। इंडसइंड बैंक पर आ, के जो नतीजे आए उसमें जेपी मॉर्गन और बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। जेपी मॉर्गन ने ओवरवेट की राय के साथ जो लक्ष्य देख रहे हैं वो चौदह सौ रुपये प्रति शेयर का है। इनका कहना है कि मार्जिन्स काफ़ी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, लोन ग्रोथ काफ़ी स्ट्रांग है और रिटेल डिपॉजिट में भी एक स्ट्रांग ग्रोथ कंटिन्यू हो रही है जो कि काफ़ी पॉजिटिव है बैंक के लिए। इसके अलावा बैंक ऑफ अमेरिका सिक्योरिटीज़ ने जो रिपोर्ट जारी की उसमें पंद्रह सौ रुपये प्रति शेयर का लक्ष्य देख रहे हैं और इनका कहना है कि 2023 के लिए ये इनका टॉप पिक है आ, इस स्पेस में और व्हीकल में, स्मॉल कॉरपोरेशन में जिस तरह के ग्रोथ मोमेंटम दिख रहा है इंडसइंड बैंक को काफ़ी फायदा होगा। तो ओवरऑल पॉजिटिव रिपोर्ट्स आ रही हैं इंडसइंड बैंक पर भी। मेटल्स पर जेपी मॉर्गन ने अपनी रिपोर्ट जारी की और हम देख रहे हैं कि मेटल्स इस बीच तमाम brokerage हाउस के रडार पर है। कल भी हमने सीएलएसए की रिपोर्ट देखी थी, आज जेपी मॉर्गन ने अपनी रिपोर्ट जारी की जिसमें कि उनका कहना है कि मेटल रैली, मेटल स्टॉक्स में तो रैली दिख रही है, लेकिन सेल और नाल्को में जो अंडर परफॉर्मेंस है उसको लेकर थोड़ा कंफ्यूजन है। तो यहाँ पर आप इन स्टॉक्स को थोड़ा अवॉइड करिए। और हमने देखा कि आज नाल्को से जुड़ी खबर भी आ रही थी। इसके अलावा चाइना में जिस तरह से डिमांड में सुधार हो रहा है, सेकेंड हाफ में इन स्टॉक्स में अच्छा इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो मेटल स्टॉक्स पर आप नजर रखिए। और आखिर में बात करते हैं सन फार्मा की। मैक्वायरी ने अपनी रिपोर्ट जारी की है जिसमें कि आउट परफॉर्म की राय देख रहे हैं, लक्ष्य देख रहे हैं बारह सौ पचहत्तर रुपये प्रति शेयर का। और यहाँ पर इनका कहना है कि इनका जो स्पेशलिटी सेगमेंट है वहाँ पर सुधार देखने को मिल रहा है। और सन फार्मा मैक्वायरी की तरफ से एक बाई आइडिया भी था, अब आउट परफॉर्म की यहाँ पर राय दे रहे हैं। और इनका कहना है कि हर एक सेगमेंट में एक अच्छा ग्रोथ देखने का अनुमान यहाँ पर किया जा रहा है सन फार्मा के लिए। तो इन स्टॉक्स पर आप नजर बढ़ते हैं और बढ़ते हैं और आज जो नतीजे आने वाले हैं उन पर फोकस करते हैं। और आज हम देखेंगे कि एफएमसीजी स्पेस की कंपनियां फोकस में रह सकती हैं। एचयूएल के नतीजे आज आएंगे, एशियन पेंट्स अपने नतीजे घोषित करेगी। सबसे पहले एशियन पेंट्स पर नजर डालते हैं। एशियन पेंट्स के नतीजे कैसे रह सकते हैं ये बताने के लिए शरद हमारे साथ जुड़ चुके हैं। शरद, बताइए एशियन पेंट्स के नतीजों से क्या अनुमान है?
जी बिल्कुल, देश का सबसे बड़ा पेंट कंपनी मार्केट शेयर के हिसाब से specially the decorative paint segment में जो है आज नंबर्स जो आने वाले हैं। और ओवरऑल देखा जाए तो रेवेन्यू जो है लगभग 11 परसेंट का ग्रोथ का अनुमान है, पैट भी है डबल डिजिट ग्रोथ रहेगा, एबिडा में भी इंप्रूवमेंट रहेगी और मार्जिन जो अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट सपाट रहने वाले, एक्सपेक्टेड कि 18 परसेंट आए। लेकिन अगर आप सीक्वेंशियली देखें तो ये नंबर्स और ज़्यादा इम्प्रूव्ड और बेहतर देखने वाले हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात है वॉल्यूम ग्रोथ, उसकी क्या अनुमान है? उसका अनुमान है पाँच परसेंट का ग्रोथ का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। अब याद रखिए पिछले साल का बेस अट्ठारह परसेंट था, तो हाई बेस है। और इम्पॉर्टेंट बात ये भी है कि अक्टूबर में रेन्स देखने मिले थे, हालांकि नवंबर और दिसंबर की अगर बात करें तो वहाँ पे अच्छी रिकवरी देखने मिली है, स्पेशली जो हाई मार्जिन जो उनकी एक्सटीरियर पेंट्स की बिजनेस होती है उसको लेके। तो ओवरऑल जो है ऑफकोर्स ग्रॉस और एबिटा मार्जिन्स में भी सीक्वेंशियली इंप्रूवमेंट देखने मिलेगा और इसके दो कारण हैं, एक है प्रोडक्ट मिक्स में बदलाव और दूसरा इनपुट कॉस्ट जो है वो कम हुई है। अब क्रूड ऑयल जो है लगभग 30 से 35 परसेंट क्रूड डेरिवेटिव्स पेंट में यूज़ किए जाते हैं, तो ऑफकोर्स क्रूड में भी करेक्शन देखने मिली है, तो इसके कारण उनके जो मेन इनपुट कॉस्ट है वो भी घट गए, तो इसके कारण ग्रॉस मार्जिन इंप्रूव करेंगे। और इसके अलावा जो है थोड़ी सी रुपी डिप्रिसिएशन भी हुई है, तो उसके कारण जो भी इन्फ्लेशन थोड़ी बहुत और अदर रॉ मटेरियल कॉस्ट में दी है तो उसको वो नेगेट करेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट बात रहने वाली है तीन चार चीज़ मैनेजमेंट कमेंट्री की। एक तो ऑफकोर्स वॉल्यूम आउटलुक कैसा रहने वाला है पिछले अगले दो या तीन क्वार्टर में, प्रोडक्ट मिक्स क्या रहेगा, रॉ मटेरियल की और कितनी कॉस्ट गिर सकती है आगे जाते हुए, और आग, कोई नए लॉन्चेज और कैपेक्स प्लान्स क्या रहेंगे, उस पर जो है टोटल एशियन पेंट्स पे फोकस रहेगा।
हम्म ठीक है, तो एशियन पेंट्स पर नजर रखिए। ओवरऑल कमेंट्री क्या आती है, वॉल्यूम ग्रोथ से जुड़ी, ग्रामीण क्षेत्रों में डिमांड से जुड़ी, इस पर हमारी नजर रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए, खबरों वाले शेयर्स और नतीजों का पूरा एनालिसिस देने के लिए।